देश भर में जहां जहां भाजपा की सरकार है, आप उठा करके आंकड़ा देख लीजिए, अधिकांश जगहों पर पेपर लीक की समस्या है। जो लोक सेवा आयोग की परीक्षा लेती है, वैसे वैसा आयोग अगर परीक्षा में पेपर लीक से मुक्त नहीं रहा तो युवाओं का इस सरकार पे भरोसा इसका मतलब कि नहीं है। छात्रों का एक नुकसान हुआ, आर्थिक भी हुआ, मानसिक भी हुआ, तो उनको हर्जाना मिलने का पॉलिसी बने। ये पॉलिसी अगर बनेगी तब आप समझ लीजिए कि पेपर लीक मुश्किल हो जाएगा।
बीपीएससी 3.0 का जो एग्जाम है वो अब रद्द कर दिया गया है। लगातार छात्रों के द्वारा आंदोलन किया जा रहा था, फर्जीवाड़ा को लेकर लगातार सड़क पर छात्र उतर रहे थे। हमारे साथ हैं भाकपा माले के विधायक के Sandeep Saurav. अब तो ईओयू के जांच के बाद बीपीएससी 3.0 का एग्जाम वो रद्द कर दिया गया।
देखिए, रद्द तो होना ही था, जिस तरीके से खुलेआम सबूत मिल रहे थे पेपर लीक का, और सरकार लगातार इस बात पे अड़ी हुई थी, बीपीएससी इस बात पे अड़ी हुई थी कि और ठोस सबूत चाहिए, और ठोस सबूत चाहिए। एडमिट कार्ड के पीछे जब छपा हुआ था आंसर की और पेपर लीक हुआ, ईओयू ने कह दिया कि भाई एक दिन पहले ही पेपर लीक हो गया, तो रद्द करना चाहिए था, इसमें नानुकुर करने की बात ही नहीं थी। सवाल ये है कि टीआरई वन और टीआरई टू जब महागठबंधन की सरकार में अच्छे तरीके से संपन्न हुआ, तो फिर टीआरई थ्री में ऐसा क्या हो गया कि इसमें पेपर लीक हो गया? तो इसमें जाहिर सी बात है कि bihar भर के युवाओं को पता है कि टीआरई थ्री के समय एक चीज़ जो बदला हुआ था वो था भाजपा का सत्ता में प्रवेश। और देश भर में जहां जहां भाजपा की सरकार है, आप उठा करके आंकड़ा देख लीजिए, अधिकांश जगहों पर पेपर लीक की समस्या है। व्यापम घोटाला इन लोगों का हुआ था, वो पेपर लीक वाला ही मामला था मध्य प्रदेश का। हाल में उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ की सरकार है, वहाँ पेपर लीक हुआ। अब bihar में इन लोग सरकार में आते ही पेपर लीक करवाएं। तो कहीं ना कहीं भाजपा की जो मानसिकता है रोजगार को लेकर के, पहले तो ये है कि रोजगार देना नहीं है, उसको आ, सरकारी नौकरियों की जो संभावनाएं हैं उसको बेच देना है, या तो ठेका पट्टा पर शिफ्ट कर देना है। और अगर कहीं जनता के आंदोलन के, छात्रों के दबाव के चलते रोजगार देने की बात भी आई तो किसी तरीके से घुमा करके टाल देना है, पेपर लीक करवा देना है। ये लोग bihar के लोग समझ रहे हैं और 2024 में इसका असर दिखेगा आपको।
मतलब 24 के चुनाव में इसका पूरा असर।
निश्चित तौर से आप समझ लीजिए कि बीपीएससी जैसी संस्थान bihar का सबसे विश्वसनीय एक तरह का आयोग है, जो लोक सेवा आयोग की परीक्षा लेती है, वैसे वैसा आयोग अगर परीक्षा में पेपर लीक से मुक्त नहीं रहा तो युवाओं का इस सरकार पे भरोसा इसका मतलब कि नहीं है।
सवाल तो यह है कि जो छात्र एग्जाम दिए थे फिर उनका क्या परेशान होकर एग्जाम दिए, और फिर दोबारा परेशानी में वो फिर एग्जाम देने आएंगे।
देखिए, एक नीतिगत मामला है कि पेपर लीक या इस तरह की जो, जो भी चीज़ें हैं, अगर ये होती हैं तो सरकार को एक पॉलिसी बनाना चाहिए कि जो भी विभाग या आयोग परीक्षा आयोजित करवा रहा है उनके ऊपर कार्रवाई हो, उनके जो टॉप मोस्ट जो अधिकारी हैं उनको जिम्मेदारी उनकी तय हो, और साथ ही साथ अगर अभ्यर्थियों का नुकसान हुआ जैसे कई सारे राज्यों से लोग परीक्षा देने आए, bihar में ही अलग अलग कोने से लोग, इस कोने के लोगों को उस कोने में भेजा गया था परीक्षा सेंटर दे करके, तो छात्रों का एक नुकसान हुआ, आर्थिक भी हुआ, मानसिक भी हुआ, तो उनको हर्जाना मिलने का पॉलिसी बने। ये पॉलिसी अगर बनेगी तब आप समझ लीजिए कि पेपर लीक मुश्किल हो जाएगा।
आखिर ये कब तक पेपर लीक का मामला चलते आ रहेगा? सिपाही बहाली का परीक्षा, उसका भी पेपर लीक हो जाता है, दरोगा बहाली का लीक हो जाता है, शिक्षक बहाली का दो चरणों का जो सफल हुआ, लेकिन तीसरे चरण में पेपर लीक का मामला सामने हुआ।
तो जब तक पॉलिसी ठीक से नहीं बनेगी और जब तक सरकार जो है वो 420 केस लगे हुए व्यक्तियों को आयोगों और विभागों में बैठा करके ऊपर से उनका संरक्षण करती रहेगी, तब तक ये रुकेगा नहीं। बीपीएससी के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं जिनके ऊपर पहले से 420 का मुकदमा चल रहा है, तो वैसे लोगों को लाख कहने के बावजूद सिर्फ इस नाम पे कि वो भाजपा और आरएसएस की विचारधारा के प्रति वफादार लोग हैं, आप उनको नहीं हटाते हैं। हम लोगों ने तो कंप्लेन भी किया था, आज नहीं किया था, एक साल पहले किया था बीपीएससी के ऊपर, इसके बावजूद उनको नहीं हटाया गया। तो ऐसे लोग अगर रहेंगे, आयोग में रहेंगे, कहीं ना कहीं डिसीजन लेने वाले पदों पे बने रहेंगे, तो इस तरह की चीज़ें होती रहेंगी। इसलिए सरकार को चाहिए कि ठीक तरीके से जिनके ऊपर भी कोई शक है, जिनके ऊपर पहले से कोई केस है, वैसे व्यक्तियों को आवेग।
रंजीत नाम का एक व्यक्ति है जो छात्रों के द्वारा लगातार चर्चा किया जा रहा है।
अब तो ये हम जानते नहीं कौन रंजीत नाम का व्यक्ति है, लेकिन अगर है तो उस पर जांच हो, कार्रवाई हो, यही तो होना चाहिए।
तो हमारे साथ भाकपा माले के विधायक Sandeep Saurav थे। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आप बने रहे news4Nation के साथ।